आजकल ना Mutual Fund में इन्वेस्टमेंट करने के टाइम पर अक्सर लोग एक गलती कर जाते हैं। वो गलती कौन सी है, इस गलती से क्या मिस्टेक हो सकती है और आपको इस गलती को कैसे अवॉइड करना है, हर एक चीज के बारे में डिटेल में डिस्कशन करने वाला। हेलो गाइस, मेरा नाम है विमल और मैं एक फाइनेंस प्रोफेशनल हूँ। स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर और Mutual Fund Series के एक और वीडियो में, जहां पर हम लोग फिर से बात करने वाले हैं mutual funds के बारे में। इससे पहले मैंने mutual funds पर बहुत सारी वीडियोस बनाई हैं। Mutual funds के बेसिक को लेकर एडवांस तक मैंने हर एक चीज को क्लियर किया है। अगर आपको Mutual Fund के बारे में जानना है, कौन से Mutual Fund में इन्वेस्टमेंट करना है, कौन से Mutual Fund में इन्वेस्टमेंट नहीं करना है, कौन कौन से पैरामीटर्स होते हैं Mutual Fund को ऑब्जर्व करने के, इन सारी चीजों के ऊपर मैंने डिटेल वीडियो बनाई है, तो इनकी लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो हमेशा की तरह आज का वीडियो भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो आज की वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सबसे पहले इस वीडियो को लाइक करो और इस चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि इन्वेस्टमेंट, स्टॉक मार्केट और personal finance जुड़ी बहुत सारी चीजें मैं आपके साथ डेली बेसिस पर शेयर करता हूं, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना तो बनता है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिया ना, तो शुरू करते हैं आज की वीडियो को। देखो, जब भी हम लोग Mutual Fund में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो Mutual Fund में इन्वेस्टमेंट करने के दो टाइप होते हैं। सबसे पहला इन्वेस्टमेंट करने का ऑप्शन होता है ग्रोथ Mutual Fund का और सेकंड ऑप्शन होता है डिविडेंड mutual funds का। सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि आखिर Mutual Funds का ऑप्शन है क्या। इस चीज को हम लोग एग्जाम्पल से समझते हैं। चलो मान लेते हैं कि अगर आपने किसी Mutual Fund में एक हजार रुपए का इन्वेस्टमेंट किया है और मान लेते हैं कि आपके इन्वेस्टमेंट की जो वैल्यू है वो सौ रुपए से इंक्रीज हुई, मतलब आपकी इन्वेस्टमेंट की करंट वैल्यू हो चुकी है ग्यारह सौ रुपए। और जिस Mutual Fund में आपने इन्वेस्टमेंट किया है, मान लेते हैं कि वहां पर आपको बीस रुपए का डिविडेंड मिला है। तो यहाँ पर ट्विस्ट वाली बात आती है, अगर आप लोगों ने ग्रोथ Mutual Fund का इन्वेस्टमेंट ऑप्शन सिलेक्ट किया है तो यहाँ पर आपको जो डिविडेंड के रूप में बीस रुपए मिले हैं, फंड मैनेजर आपके इस बीस रुपए का भी इन्वेस्टमेंट करता है और आगे आने वाले टाइम पीरियड में आपको इसके ऊपर अच्छे रिटर्न कमाने को मिलते हैं। और सेकंड इन्वेस्टमेंट ऑप्शन जहां पर आपने सिलेक्ट किया है डिविडेंड का ऑप्शन, तो इस डिविडेंड वाले ऑप्शन में होगा क्या कि जितने भी अमाउंट का डिविडेंड आपको मिलेगा, एग्जांपल में ट्वेंटी रुपीज का है तो आपको जो ट्वेंटी रुपीज है वो आपके बैंक अकाउंट में आ जाएंगे। मतलब जितना भी कंपनी आपको डिविडेंड पे करती है वो सारा का सारा डिविडेंड आपके पास आएगा, ना कि री Invest होगा। अब इसका फायदा क्या होगा, अगर आप ग्रोथ इन्वेस्टमेंट ऑप्शन चूज करते हैं तो आने वाले टाइम पीरियड में जो आप पैसे निकालने वाले थे और यहाँ पर over the period of time long term में अगर आप अपने वेल्थ को देखेंगे तो इंक्रीज बहुत ज्यादा होगी। मतलब आपका इन्वेस्टमेंट का जो अमाउंट है वो कम होता है, लेकिन आने वाले टाइम पीरियड में आपके रिटर्न जो है वो मैसिव होते हैं। वहीं पर अगर कोई सिलेक्ट करता है डिविडेंड वाला ऑप्शन, तो ये इन्वेस्टमेंट ऑप्शन उन लोगों के लिए सबसे ज्यादा अच्छा होता है जिन्हें रेगुलर इनकम का सोर्स चाहिए होता है, क्योंकि यहाँ पर आपको रेगुलर बेसिस पर इनकम मिलते रहती है, फिर चाहे मंथली हो, क्वार्टरली हो, हाफ ईयरली हो या साल में एक बार हो। एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के बाद आपको आपकी फिक्स इनकम जो है वो मिलते रहती है। अगर आपकी एज ज्यादा हो गई है और आप इन्वेस्टमेंट करके रिस्क नहीं लेना चाहते तो यहाँ पर आप इस सेकंड वाले ऑप्शन को चूज कर सकते हैं, डिविडेंड वाले ऑप्शन को चूज कर सकते हैं। वहीं पर अगर आप स्टॉक मार्केट में अग्रेसिवली इन्वेस्टमेंट करते हैं, आपकी एज ट्वेंटीज में आती है या थर्टीज में आती है, तो मैं आपको पर्सनली एडवाइस करूंगा कि आपको डिविडेंड ग्रोथ वाला ही ऑप्शन चूज करना है, क्योंकि यहाँ पर आपको जितना भी डिविडेंड मिलेगा आप उसे विड्रॉ करके कहीं खर्च कर देंगे। इससे बेटर ये है कि आपके जो डिविडेंड का अमाउंट है वो फिर से Invest हो। और ग्रोथ की कैटेगरी में बहुत सारे ऐसे Mutual Fund हैं जहां पर आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं और अच्छे खासे रिटर्न्स कमा सकते हैं। तो अगली बार जब कभी भी आप Mutual Fund में इन्वेस्टमेंट करेंगे तो आपको हमेशा ही ग्रोथ वाला ऑप्शन चूज करना है, ना कि डिविडेंड पे आउट वाला।